Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। Welcome on my channel triple two tarot Hindi Urdu. I am your girl Tooba. So I am back with another reading. आज हम रीडिंग करेंगे pick a card November 2022 monthly tarot readings predictions आपके नेम के लिहाज से, आपके इनिशियल के लिहाज से, जो भी आपका इनिशियल है, आपके नेम का लेटर है, आपने वो पाइल जो है वो सिलेक्ट करनी है, वो टैरो डेक आपने सिलेक्ट करना है और उसी में ही आपकी PREDICTION होगी, आपके लिए रीडिंग होगी, आपके लिए गाइडेंस होगी, आपकी लव लाइफ है, आपके रिलेशनशिप्स हैं, आपकी मैरिज है, आपका फैमिली लाइफ है, आपका करियर है, जॉब्स है, आप स्टूडेंट हैं, हेल्थ है, सारी डिटेल आपकी मंथली PREDICTION आपके नाम के लिहाज से। आपने अपने नेम का जो लेटर है वो चूज़ करना है, जिस, जिस टैरो डेक पे है या जिस पाइल में है, वन और टू, उसी के लिहाज से आपने रीडिंग को सिलेक्ट करना है। जैसा कि मैं हमेशा मैं अपने चैनल पे कहती हूँ, ये जनरल रीडिंग है, आप वही चीज़ ही, अ, क्लेम कीजिएगा या उसी चीज़ को ही एक्सेप्ट कीजिएगा जो आपके साथ रेजोनेट कर रही है। जो चीज़ आपके साथ रेजोनेट नहीं कर रही वो आपके लिए नहीं है। हो सकता है यहाँ पे हज़ारों लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, वो मैसेज किसी और के लिए भी हो सकता है, ठीक है। तो आपके सामने आपने अपनी पाइल को सिलेक्ट करना है। मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे। आपने क्या करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें with your friends and family और सब्सक्राइब ज़रूर करें इस चैनल को। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी इस चैनल पर रीडिंग अपलोड हो आप उसी वक्त देखें। सो, मैं यहाँ पे Tarot card भी यूज़ करूँगी, बिल्कुल सेम जो आपने पिक किए हैं वो वाले, और ऑरेकल्स कार्ड होंगे, और मैं यहाँ पे चार्म्स भी यूज़ करूँगी बिकॉज आप लोग रिक्वेस्ट करते हैं, सो वाई नॉट, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, फिर मैं वही बात करूँगी। ये जनरल रीडिंग्स है, this is a monthly tarot prediction for November 2022। Hello group number one, जिन्होंने ये वाला ओशनिक टैरो डेक चूज़ किया है, ठीक है, और आपके लेटर्स ये हैं नेम्स के, ये आपके लिए PREDICTION होगी, ठीक है। I am going to use the same tarot deck, oceanic tarot deck, ठीक है, जो हम यूज़ करेंगे आज। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत ऑरेकल्स कार्ड यूज़ करूँगी कि ओवरऑल आपकी इस मंथ की थीम क्या है, आपके लव कैरियर ओवरऑल लाइफ में आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे, और उसके बाद हम टैरो से देखेंगे और चार्म भी। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। जिन्होंने, जिनके लेटर्स ये हैं नेम के, तो आपकी रीडिंग देखते हैं कि आप लोग क्या एक्सपीरियंस करेंगे इस month. We have the thinking man, then we have, um, appreciation, okay, और देखते हैं कि we have despair, we have message of concern, हमारे पास है मैरिज, फॉरएवर, इंटरेस्टिंग, फिर हमारे पास विश, बहुत ही खूबसूरत कार्ड। ओके, अब देखते हैं यहाँ से क्या है। हमारे पास है शिप, यहाँ पे है शिप, फिर हमारे पास है साइथ, फ्रॉम वी हैव, ये हैव सेटलिंग, ये आपके कैरियर के कार्ड्स हैं कि कैरियर में क्या होने वाला है, settling, justice, we have recognition, फिर हमारे पास है चेंज, और यहाँ पे इस कार्ड से है कॉन्फिडेंस। तो ये आपके ओवरऑल मंथ की थीम होगी। एक चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है कि आपके अंदर जो कॉन्फिडेंट है वो आपको आगे लेके जा सकता है, या आपके अंदर कॉन्फिडेंट की कमी हो सकती है जिसको आपने वर्क करना है यहाँ पे, ठीक है। जो आपको आगे कैरियर में बहुत सारी आपको अपॉर्चुनिटीज़ दे सकती है। आप आ, अगर आप ऑलरेडी कैरियर में सेटल्ड हैं या कोई ऐसी विश है जो आपकी इस मंथ में पूरी होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे विश है, ठीक है, कोई ऐसी विश है जो आपकी इस मंथ में पूरी होने वाली है जो आपको बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट बनाएगी, या आपको मज़ीद थोड़ा सा और कॉन्फिडेंट की यहाँ पे ज़रूरत है कि जो चीज़ आप विश कर रहे हैं या जो चीज़ आप मांग रहे हैं उसके लिए थोड़ा सा कॉन्फिडेंट की यहाँ पे ज़रूरत है। आ, और आपका जो आप ये जो आपकी विश है जो पूरी होने वाली है उसमें थोड़ा बहुत आपको कॉन्फिडेंट फील भी होगा। आ, आप इस मंथ में काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करने वाले हैं। आ, हो सकता है कि कोई आपकी लाइफ में आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, ठीक है, आ, कोई बिग चेंज आपकी लाइफ में आने वाला है जो आपको और मज़ीद कॉन्फिडेंट बनाएगा। कैरियर में आपकी जो ऐसे विशेज़ हैं वो पूरी होने वाली हैं, आपका जो वर्क है या बिज़नेस है वो आपका बहुत अच्छा जा रहा है, या इस मंथ में कुछ आपकी लाइफ में वैसे ही आपकी कोई जॉब ऑफर मिल सकती है, आपको कोई अपॉर्चुनिटी जैसे आ, मिल सकती है जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगी और आप थोड़ा सा और अपनी लाइफ में और कॉन्फिडेंट फील करेंगे या बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करेंगे इस वजह से, ठीक है। लोग अगर आप ऑलरेडी कोई वर्क कर रहे हैं तो उस काम को अप्रिशिएट भी कर सकते हैं आपके काम को, जिसकी वजह से आपको जो है वो बहुत ही कोई रिकॉग्निशन आपको मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है रिकॉग्निशन। अब ये सबके लिए तो हो नहीं सकता ऑब्वियसली, क्योंकि आ, कुछ लोग जो ऑलरेडी यहाँ पे वर्क कर रहे हैं या आप ऐसी फील्ड में हैं जहाँ पे आपको रिकॉग्निशन एक मतलब पॉपुलैरिटी मिल सकती है, सक्सेस मिल सकती है, कोई अवार्ड मिल सकता है आपके वर्क की वजह से, या लेट्स से कि आपको प्रमोशन मिल सकती है, ठीक है, आपको कोई बोनस मिल सकता है, या आपकी कोई विश ऐसी पूरी हो जाएगी कि आप बाहर जाना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पे शिप है, ठीक है, आप बाहर जाना चाहते हैं या आप कहीं ट्रैवल करना चाहते हैं, वो आपकी विश जब पूरी होगी तो उसकी वजह से भी आपको रिकग्निशन और सक्सेस मिल सकती है, ठीक है। आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि बाहर का रिश्ता आ जाए, क्योंकि यहाँ पे नज़र आ रहा है मुझे, हो सकता है अगर आप इस तरह की आप रिश्ते के लिए वेट कर रहे थे तो हो सकता है आपकी विश पूरी हो जाए, क्योंकि हो सकता है ये इंसान जिसका रिश्ता आ रहा है, लड़की या लड़का, वो आपसे दूर रहते हैं, आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, ठीक है। कोई फॉरेनर का रिश्ता आ सकता है, या जैसे ये बाहर कोई अब्रॉड सेटल है वहाँ पे शायद आपको सेटल होकर जाना पड़े, ये भी हो सकता है। कोई विश है जो आपकी पूरी होगी, डेफिनेटली यहाँ पे मैरिज है तो शादी का प्रपोजल भी आ सकता है, और जो जो प्रपोजल होगा वो डेफिनेटली कुछ लोगों के लिए बाहर से आएगा, या ये जो इंसान लड़का या लड़की जो भी है ये जहाँ रहते हैं वो आउट ऑफ कंट्री रहते हैं, या आपको हो सकता है शादी के बाद बाहर जाना पड़े, ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। कुछ लोगों के लिए ये विश आपकी स्टडी में पूरी हो सकती है, जैसे आप किसी स्पेशली किसी बाहर इंस्टीट्यूट में जाना चाहते थे या वर्क के लिए जाना चाहते थे, बिजनेस के लिए जाना चाहते थे, वो विश भी आपकी पूरी होने वाली है। This is a great time, बहुत ही अच्छा टाइम है कि आप अपने आप को इन्वेस्ट करें ऐसी चीज़ों में आपकी विश पूरी होने के यहाँ पे स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं। लेट से अगर आपने कहीं इंटरव्यू देना है, कहीं जॉब के लिए आपने जाना है या अप्लाई करना है, बहुत ही अच्छा टाइम पीरियड है कि आप करें। और हम वैसे भी स्कॉर्पियो सीज़न में हैं तो इस लाइफ में, इस स्कॉर्पियो सीज़न में कुछ भी पॉसिबल है। आपकी, आपके फाइनेंसेस चेंज हो सकते हैं, जैसे कि मुझे ऑलरेडी यहाँ पे नज़र आ रहा है। आपको सक्सेस मिल सकती है, आपको चेंज आपकी लाइफ में आ सकता है, आपकी लाइफ में वेल्थ आ सकती है, मनी आ सकती है, इनहेरिटेंस मनी आ सकता है। जैसे आपको कोई प्रॉपर्टी मिलती है या आप कोई बिजनेस करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, उससे आपको डबल फ़ायदा या प्रॉफिट मिलता है। ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। और लेकिन अगर आप लॉयर हैं या जज हैं या किसी भी लॉ में आप वर्क करते हैं या आप लीगल मैटर्स में इन्वॉल्व हैं, लेट से, या आप गवर्नमेंट के किसी भी प्रोफेशन में हैं या आप गवर्नमेंट के रिलेटेड आप किसी न किसी जॉब से रिलेटेड चीज़ें हैं, उसमें भी आपको थोड़ी बहुत सक्सेस यहाँ पे मिल सकती है, जो मुझे चेंज यहाँ पे नज़र आ रहा है। कोई चीज़ परमानेंट भी हो सकती है आपकी लाइफ में, आपकी जॉब लेट से परमानेंट हो सकती है। आप में से कुछ लोग ऐसी जॉब कर रहे हैं जिसमें आप सेटल्ड हैं, ठीक है, मतलब आप सेटल हैं, ठीक है, चल रहा है तो चल रहा है, डेस्पेयर, लेकिन उसमें कोई खुशी नहीं है आपको और उसमें कोई सक्सेस भी आपको नहीं मिल रही। तो आपको कुछ लोगों के लिए जैसे आपकी लाइफ चल रही है चल रही है, लेकिन यहाँ पे अब बोला जा रहा है विद साइथ कि आप इस चीज़ को कंप्लीट करें, ख़त्म करें, तभी आपकी लाइफ में कोई चेंज आएगा। लाइफ में कोई क्रिएटिविटी लाएँ, कहीं कुछ अपनी लाइफ में चेंज करने की कोशिश करें, क्योंकि यहाँ पे मैसेज ऑफ कंसर्न है, तो हो सकता है कोई आपको हेल्प करे, आपको कोई गाइड कर सकता है। या जैसे आप यहाँ पे आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको एक गाइडेंस तो मिल रही है, या आपको अंदर से ऑलरेडी पता है, आपको स्पिरिट की तरफ से, एंजल्स, यूनिवर्स या ऊपर वाले की तरफ से ऑलरेडी गाइडेंस मिल रही है कि ये चीज़ आपके लिए ठीक नहीं है या ये चीज़ ये चीज़ आपको करनी चाहिए, ये चीज़ नहीं करनी चाहिए, तो उसको फॉलो करें अपने इंट्यूशंस को। Um, बहुत सारी चीज़ें आपको इस मंथ में कॉन्फिडेंट भी देंगी, ये चीज़ मुझे नज़र आ रहा है। सक्सेस आपको कॉन्फिडेंट दे सकती है, कोई आपके लीगल मैटर्स जो है वो सॉल्व हो सकते हैं, ठीक है, जैसे कोई प्रॉपर्टी का मैटर था या घर के कोई इश्यूज़ थे वो भी सॉल्व हो सकते हैं, जैसे प्रॉपर्टी से रिलेटेड, या इन्वेस्टमेंट्स अगर आप कहीं करते हैं तो सोच समझ के करें, कल को वो आपको फ़ायदा या प्रॉफिट दें, ठीक है, ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन यहाँ पे विश पूरी हो रही है आपकी डेफिनेटली, और यहाँ पे एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है मैरिज और फॉरएवर। तो आपकी लाइफ में अगर आप सिंगल हैं, you will not be single, तो आपका रिश्ता फिक्स हो सकता है, शादी की बात तय हो सकती है, यू विल सेलिब्रेट इट, या आप विश कर रहे हैं कि अब आपकी शादी की बात हो जाए, तो ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में ये चीज़ पूरी होने वाली है। आ, यहाँ पे अप्रिसिएशन है और थिंकिंग मैन है, कोई हो सकता है आपके बारे में सोच रहा है या आप हैं, ठीक है, आपकी एज हो सकती है थर्टी प्लस, फोर्टी प्लस, या आप सिक्सटी प्लस भी हैं, या किसी से डील कर रहे हैं जिनकी एज इतनी है फोर्टी प्लस, थर्टी प्लस या ट्वेंटी प्लस, तो आप दोनों के दरमियान में रिलेशनशिप यहाँ पे हो सकता है। हो सकता है आप किसी को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं with this the thinking man, अगर आप लड़के हैं या आदमी हैं, मेल हैं, तो हो सकता है आप किसी को पसंद करते हैं, किसी को अप्रिशिएट करते हैं, तो वो आपकी विश पूरी हो सकती है यहाँ पे, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। तो इट्स अ ग्रेट टाइम कि आपकी शादी फिक्स हो जाए या बात हो जाए, ये चीज़ भी मुझे नज़र आ रही है। और कुछ लोगों के लिए ये लड़का या लड़की आपके, अगर आप लड़की हो तो ये लड़का आपके बारे में सोच रहा है, कोई आपसे जैसे लेट से कि आपसे बात करना चाहता है, आपको प्रपोज़ करना चाहता है, आपकी शादी की बात फ़िक्स भी हो सकती है, ठीक है। um, किसी ऐसे इंसान से जो ऑलरेडी लीगल मैटर्स में इन्वॉल्व है या पॉपुलर इंसान है, सक्सेसफुल है, या कुछ लोगों के लिए ये इंसान आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज ला सकता है, um, ठीक है, या आप इस इंसान की लाइफ में बहुत बड़ा चेंज ला सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन आपको ख़ुद भी अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें चेंज करने की यहाँ पे ज़रूरत है। जैसे मैंने आपसे कहा, कॉन्फिडेंट पे वर्क करें, अपने ऊपर वर्क करें। um, मुझे यहाँ पे जहाँ तक नज़र आ रहा है, लोग आपको अप्रिशिएट भी कर सकते हैं, आपकी ब्यूटी को, या आप कितने हैंडसम हैं, या आप कितने अट्रैक्टिव हैं, या जितनी आपको सक्सेस मिल रही है उस वजह से भी लोग आपको यहाँ पे अप्रिशिएट कर सकते हैं। लेकिन हो सकता है कोई आपको अप्रिशिएट कर रहा है ऑलरेडी, कोई आपको पसंद करता है, आपको लाइक करता है, तो वो इंसान आपको मैसेज भेज सकता है या कंसर्न आपसे बात कर सकता है डायरेक्टली, या आप मैसेज आ सकता है या प्रपोज़ल आ सकता है, ये भी हो सकता है। और कुछ लोगों के लिए ये इंसान ऑलरेडी जो है, या अभी आप इस इंसान से नहीं मिले हैं, लेकिन हो सकता है बहुत जल्द ये इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे it's a big change coming. किसी स्पेशल फ्रेंड के साथ भी कांटेक्ट हो सकता है, कोई फ़ॉरेन का फ्रेंड है या कोई फ़ॉरेन का फ्रेंड आपकी हेल्प कर सकता है, आ, आपको गाइड कर सकता है, या लेट्स से कि आप बाहर सेटल हो सकते हैं, ये चीज़ भी मुझे नज़र आ रही है। इट्स अ ग्रेट टाइम, ये बहुत ही अच्छा टाइम है इस वक्त। आप जो भी फ़ॉरेन का काम करना चाहते हैं या बाहर कुछ इन्वेस्ट करना चाहते हैं या बाहर कुछ आप आ, जाना चाहते हैं लेट्स से, तो ये बहुत अच्छा टाइम है। आपकी विश पूरी हो सकती है जॉब के लिए, स्टडी के लिए, ठीक है, आप वहाँ जा सकते हैं। लेकिन उसके लिए डेफिनेटली लीगल मैटर्स इन्वॉल्व हैं, आपको पेपर वर्क की वर्क स्टार्ट करना पड़ेगा। आपकी कोई विश भी पूरी हो सकती है, जैसे आप कहीं काफ़ी अरसे से कोई चीज़ विश कर रहे थे, प्रे कर रहे थे, फाइनली वो चीज़ आपके लिए हो जाएगी। कुछ मसले हैं जो आपके सॉल्व भी हो जाएंगे। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे फाइनेंशियल डिफ़िकल्टी नज़र आ रही है, वो इस वजह से क्योंकि आप ऑलरेडी सेटल्ड हो रहे हैं, ठीक है। जो चीज़ आपको मिल रही है चलो जी ले लो, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको क्रिएटिव होने की यहाँ पे ज़रूरत है। थोड़ा सा कॉन्फिडेंट अपने अंदर और लाएँ, अपनी लाइफ को थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करें, रूटीन को चेंज करने की कोशिश करें। अगर आप दूसरे लोगों को सक्सेसफुल देख रहे हैं तो आप भी वो सक्सेस अचीव कर सकते हैं, अगर आपके अंदर पैशन और डिज़ायर है, ठीक है। अगर आप लगता है कि आप कोई चीज़ कर सकते हैं अचीव। बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो आपकी लाइफ से इस मंथ कट होंगी, क्योंकि मुझे साइत नज़र आ रहा है। कोई ऐसे लोग हैं जिनके साथ आपका कट ऑफ होगा, ब्रेकअप होगा, या फ्रेंडशिप ख़त्म होगी, या लव भी ख़त्म हो सकता है किसी के साथ, क्योंकि ये नज़र आ रहा है कि कुछ ऐसे रिलेशनशिप हैं जो आपकी लाइफ में वर्क नहीं करेंगे, ठीक है। तो हो सकता है आपको ये चीज़ भी फेस करनी पड़े। आप में से कुछ लोग, ज़रूरी नहीं है हर किसी की लाइफ में सब कुछ अच्छा हो रहा हो, क्योंकि इट्स अ स्कॉर्पियो सीजन, तो कुछ भी पॉसिबल है। इट्स अबाउट जो स्कॉर्पियो सीजन है वो हमेशा एंडिंग्स और न्यू बिगिनिंग्स की बात करता है, तो हो सकता है आपकी लाइफ में कुछ एंड हो रहा है तो न्यू बिगिन भी हो रहा है, या आपको ऑलरेडी स्पेस बनानी चाहिए अपनी लाइफ में न्यू चीज़ों के लिए, न्यू लोगों के लिए, न्यू फ्रेंड्स के लिए, न्यू लवर्स के लिए, ये चीज़ भी पॉसिबल है। नाउ लेट्स सी, टैरोट से देखते हैं मज़ीद आपके लिए क्या है यहाँ पे इस मंथ में आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे।
Okay, we have the star and hope. Definitely this is the same card जो इस टैरो डेक पे भी है। आपकी कोई विश है डेफिनेटली जो पूरी होगी। आप काफ़ी होपफुल थे, जो आप प्रे कर रहे हैं वो आपके लिए आ सकता है। आप में से कुछ लोग आप खुद हीलर हो सकते हैं, स्टार वर्कर हो सकते हैं, light worker, astrologer, tarot reader, या आप ऐसे इंसान के साथ डील कर रहे हैं with the star and the world card. ये वो इंसान है जो आपसे आ, हो सकता है वर्ल्ड है यहाँ पे, तो डेफिनेटली मैं डिस्टेंस की ऑलरेडी बात कर रही थी, तो हो सकता है ये इंसान किसी और जगह पे रहते हैं, किसी और बैकग्राउंड से हैं, या आप आप स्टार बनने वाले हो, लेट्स से कि आप इंटरनेट पे काफ़ी फेमस और पॉपुलर हो सकते हैं और काफ़ी सारे लोग आपको स्टार समझेंगे, इंस्पिरेशन समझेंगे, आपकी तरफ हेल्प की तरफ आएंगे या हेल्प लेना चाहते हैं, तो आप पॉपुलर हो सकते हैं। यहाँ पे स्टार है रिकग्निशन, या आप ऐसे इंसान के साथ डील कर रहे हैं जो ऑलरेडी फेमस है या पॉपुलर है। लेट्स से बहुत सारे लोग इस इंसान को इंटरनेट पे देखते हैं या सोशल मीडिया पे देखते हैं, या आप खुद फेमस या पॉपुलर हो सकते हैं, ठीक है, with a star and world. आप में से कुछ लोगों की विश पूरी होगी क्योंकि आप बाहर जाना चाहते हैं विद द वर्ल्ड, और फाइनली वो विश आपकी पूरी होने वाली है। आपकी वर्ल्ड चेंज हो जाएगी, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है, आपकी लाइफ चेंज होने वाली है। ये एक लाइफ चेंजिंग इवेंट भी आपके लिए इस मंथ में होगा जो, लेकिन वो अच्छे मैनर में है, मतलब आपकी विश पूरी होने वाली है। कोई ऐसी विश जो आप काफ़ी अरसे से मांग रहे थे और फाइनली ये विश आपकी पूरी होगी। हो सकता है आपको कहीं ट्रैवल भी करना पड़े अब्रॉड। विद स्टार एक डेस्टिनी और फेट की भी बात करते हैं। आपकी डेस्टिन या फेटेड मीटिंग भी किसी के साथ हो सकती है, एक्वेरियस हो सकता है या कैप्रिकॉन या लेट्स से पाइसीज, स्कॉर्पियो, लियो, आप फिक्स साइन के साथ शायद डील करें, टॉरस, ठीक है, फिक्स साइन है यहाँ पे दोनों, ये दोनों बहुत ही मेजर अरकाना है। तो इस इस मंथ में आपकी लाइफ में डेफिनेटली कुछ बड़ा होने वाला है, आपकी लाइफ चेंज होने वाली है। आप हो सकता है ये वो इंसान भी है जिसके साथ आपने ऑलरेडी एक साइकिल कंप्लीट किया है, आप ऑलरेडी इनको जानते हो, मतलब आप दोनों के दरमियान में सेपरेशन हो गई थी या बात नहीं कर रहे थे, तो ये इंसान भी वापस आ सकता है, मतलब आप आपकी विश पूरी हो सकती है। ये इंसान आपको शादी के लिए प्रपोज़ कर सकता है, या आप दोनों के दरमियान में दोबारा से एक न्यू साइकिल स्टार्ट होगा एक उम्मीद के साथ, या आपका सोलमेट भी हो सकता है by the way with the star, ठीक है। या अगर आ, और कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है ये आप हैं, आप डेफिनेटली ऐसे साइकिल अपने कंप्लीट करें लाइफ में जिसमें आप दोबारा ऐसे लोगों के साथ डील नहीं करना चाहते, ख़त्म करें फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप्स या ऐसी चीज़ें, या आप अपने अपनी ड्रीम्स को, जो आपकी अपनी विश है, आप उसके उसको चेज़ करना चाहते हो। आप एक ड्रीम जो है, जो आपका वो आपकी एक ड्रीम है, जो आपकी विश है वो पूरी होने वाली है, ठीक है, जो आप खुद अब अचीव करना चाहते हो, and you will be successful definitely. कोई विश, कोई प्रोजेक्ट, कोई जॉब, कोई ऐसी विश जो आप काफ़ी अरसे से मांग रहे थे वो आपकी पूरी होने वाली है, आपकी दुआ सुनी जाएगी या आपकी दुआ फाइनली कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है।
आप हो सकता है किसी होली प्लेसेस पे भी जाएं, ठीक है, अगर आप मुस्लिम हैं, आप हिंदू हैं या आप क्रिश्चियन हैं, जो भी है, आप हो सकता है कोई आप किसी होली फेस्टिवल पे जाएं या होली प्लेसेस पे जाएं, जो भी आपके कल्चर या रिलीजन का है, वो विश भी आपकी पूरी हो सकती है। Now let me सी, थोड़ा सा चार्म्स में देख लेते हैं आपके लिए क्या है इस मंथ में, आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे। आपके लेटर्स या जिस इंसान के साथ आप डील कर रहे हैं या आने वाला है आपकी लाइफ में, उसके लेटर्स भी नज़र आ सकते हैं आपको, ठीक है। यहाँ पे है M I E O, we have R E, we have a C T. ये इंसान क्राइम उसमें भी हो सकता है, ठीक है, क्राइम वाले उसमें कंट्रोल में जैसे होता है क्राइम के प्रोफेशन में, कोई प्रोफेशनल फील्ड में भी हो सकता है ये इंसान। जे या IT में हो सकता है ये इंसान, टेक्नोलॉजी में हो सकता है, टेक्नोलॉजी में या टेक्नोलॉजी वर्क आप कुछ करने वाले हैं जिससे आप काफ़ी फेमस या पॉपुलर हो सकते हैं। आर या सोशल मीडिया पे या इंटरनेट पे, ऑब्वियसली आजकल का तो यही है। um, हम्म, ये लेटर्स हैं, आप देख सकते हो। We have a की, तो डेफिनेटली आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है जो आपकी अनलॉक कर सकती है डॉट्स को या अपॉर्चुनिटीज़ को। की से यहाँ पे ये भी मुराद है कि आपके अपने हाथ में है, आपकी अपनी डेस्टिनी, आप जो चीज़ क्रिएट करना चाहते हो या जो चीज़ आप विश कर रहे हो आ, उसके डोर्स आपके हाथ में है, आपने खुद ओपन करना है। यस बोलना है या नो आपके अपने हाथ में है। कोई आपकी तरफ सेक्सुअली अट्रैक्टिव भी हो सकता है या आप किसी की तरफ। यहाँ पे जो मैरिड लोग हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा टाइम रहने वाला है इस मंथ में, फिजिकल कनेक्शंस में, या कोई आपकी तरफ अट्रैक्टिव है। We also have the wolf, तो हो सकता है आप ऐसे इंसान के साथ डील कर रहे हैं जो काफ़ी लोनर है, या जिसने सारी ज़िंदगी लोनली में गुजारी, या आप हो सकते हैं अगर आप अलोन रहे हैं, सिंगल रहे हैं, तो अब आप सिंगल नहीं रहेंगे। We have a king and queen, या definitely it's a married couple. आप लोग पावर कपल भी हो सकते हैं, मतलब आप दोनों ही सेम प्रोफेशनल फील्ड से हो सकते हैं या डिफरेंट प्रोफेशनल फील्ड से, लेकिन लोग जब आपको देखेंगे they will say you are a power couple. King and queen, आप अगर आप मैरिड, आप हस्बैंड और वाइफ हैं ऑलरेडी, तो आप हो सकता है इस मंथ कुछ स्टार्ट करें, कोई वर्क स्टार्ट करें या आप किसी की हेल्प लें, या यूएसए, आप यूएसए से हो सकते हैं, या जो आपका पार्टनर आपकी लाइफ में आ रहा है वो यूएसए में है, या आप जाना चाहते हैं वहाँ पे, तो ये आपके लिए साइन है। E, we also have a six of cups, ये आप, ये इंसान पास से आ सकता है आपकी लाइफ में, आ, शायद आप इस इंसान को ऑलरेडी जानते हैं, रिकन्सिलिएशन हो सकती है, या कोई फ्रेंड भी हो सकता है जिसको जो आपकी हेल्प कर सकता है या आपकी लाइफ में वापस आ रहा है, ये क्रश भी हो सकता है, ये कोई ओल्ड पार्टनर भी हो सकता है जिसको आप ऑलरेडी शायद जानते हैं। लेकिन अगर आप इसको पहली दफ़ा भी इस इंसान को मिलेंगे तो आपको ऐसे लगेगा कि आप इनको सदियों से जानते हैं, विद सिक्स ऑफ कप्स। ये आपका सोलमेट हो सकता है, ठीक है। बच्चों से रिलेटेड भी कोई गुड न्यूज़ मिल सकती है इस मंथ आपको, जो लोग मैरिड कपल हैं, या अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए अच्छा टाइम आने वाला है। फ्रेंड्स, न्यू फ्रेंड्स बना सकते हैं आप, या आप किसी के साथ बिजनेस पार्टनरशिप भी कर सकते हैं अगर आप करना चाह रहे हैं, अगर आप बिजनेस में हैं तो, ठीक है। तो ये है आपकी reading. Like share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में।
Hello group number two, welcome on your reading. अगर आपने आपके लेटर्स ये हैं, ये आपकी रीडिंग है और आपने चूज़ किया है फेरी टेल टैरो डेक, ठीक है, बिल्कुल सेम यही डेक मैं यूज़ करूँगी आपकी रीडिंग के लिए। देखते हैं कि आपकी इस मंथ में क्या रीडिंग है, क्या PREDICTION है, आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे। आप हो सकता है थर्टी ईयर्स ओल्ड हैं या आप किसी के साथ डील कर रहे हैं जो थर्टी ईयर्स ओल्ड है, या टीनेजर भी हो सकता है ये इंसान, ठीक है, मतलब अंडर ट्वेंटी, या आप खुद अंडर ट्वेंटी हैं, ये भी हो सकता है। लेट्स सी इस मंथ आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे। वी हैव द वर्ल्ड, इस इंसान की एज ट्वेंटी नाइन हो सकती है या आपकी। We have a woman holding a coin, interesting, very beautiful card. फिर हमारे पास unexpected income, we have privilege lady, we have love offer. Wow, आपकी बर्थडे भी हो सी-, हो सकती है इस मंथ या इस इंसान की जो आ रहा है आपकी लाइफ में। We have it's not over, hmm, we have abundance, hmm, आ, हमारे पास है यहाँ पे फ्लावर्स, फिर हमारे पास लेडी, हम्म, नजर आ रहा है आपको, हम्म, ये कैरियर के कार्ड्स आपके देखते हैं। We have a be a sport, तो आप स्पोर्ट में हो सकते हैं या ये इंसान स्पोर्ट्स में हो सकता है। अगर आप लड़के हैं तो definitely this is a great time for you. अगर आप किसी चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं या आपका कोई टेस्ट है या फिजिकल टेस्ट है या आप किसी स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं, प्ले ग्राउंड या प्ले कुछ करना चाहते हैं, ऑडिशन देना चाहते हैं, या आपको कहीं टेस्ट देना है, फिजिकल टेस्ट हो सकता है आपका जहाँ पे आपको देना पड़े। वी हैव अ प्लानर, तो प्लान करके आप जाएँ वहाँ पे। इस मंथ आपने बहुत सारी चीज़ें प्लान भी करनी है वर्क के लिहाज से हो सकता है, या आप कहीं असिस्टेंट हैं, आप कहीं मैनेजर हैं, तो आपको आपके उसमें आ सकती हैं काफ़ी सारी चीज़ें। सेलिब्रेट, या आप कुछ सेलिब्रेट भी करेंगे इस मंथ, कुछ सक्सेस सेलिब्रेट करेंगे आप, ठीक है। अगर अपने वर्क में कोई प्रोफेशन, कोई रिवॉर्ड, कोई अवार्ड, कोई, कोई सेरेमनी है जिसको जो आप सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। द नेक्स्ट इज़ वॉइस, ओके, तो आप हो सकता है इस तरह के प्रोफेशन में हैं जिसमें आप पॉडकास्टिंग करते हैं या आप सोशल मीडिया पे हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, आप, आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, आप डेफिनेटली अपनी अपनी वॉइस को रेज करते हैं बेसिकली, जहाँ आप सिंगर भी हो सकते हैं, ठीक है, सिंगर, डांसर, ऐसी चीज़ें जिसमें कम्युनिकेशन इन्वॉल्व है, लोगों से कम्युनिकेट करना। मैंने जैसे आपसे कहा मैनेजर, असिस्टेंट, सेलिंग में आप हो सकते हैं या, um, सेलिंग प्रोडक्ट्स आप कर सकते हैं। We have a death, oh my god, and we have happiness. Okay, now this is not a bad thing, ये बिल्कुल बैड नहीं है एक्सपीरियंस। ओके, लोग काफ़ी घबरा जाते हैं जब डेथ को देखते हैं, तो ऑब्वियसली होना भी चाहिए because it's a reality. We have a death and we have a happiness, ठीक है, ये दोनों कार्ड साथ में आए हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपकी लाइफ में रीबर्थ होने वाली है और we are, we are already going through a Scorpio season, death, Scorpio, ठीक है, रीबर्थ, और वी हैव अ हैप्पीनेस। तो मुझे लगता है जो आपका जितना भी बुरा टाइम था वो अब ख़त्म हो गया है, या वर्स्ट जो है वो आपकी लाइफ में अब ओवर होने वाला है, क्योंकि अब आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आने वाली है, अब आपकी लाइफ में अच्छा टाइम आने वाला है, अब आपकी लाइफ में ग्रोथ आने वाली है, चेंज आने वाला है। यू विल बी हैप्पी। आप में से कुछ लोगों के लिए अगर आपने किसी को लॉस्ट किया था, लेट से आपका कोई लेट से घर का कोई मेंबर, फैमिली का कोई मेंबर, कोई लवर, कोई ऐसा इंसान जो, जो आपके बहुत दिल के करीब था, आपने उस इंसान को खोया था, ठीक है, तो उस इंसान की तरफ से कोई आपको इनहेरिटेंस भी मिल सकता है, अनएक्सपेक्टेड इनकम या पैसा भी मिल सकता है लेट से कुछ लोगों के लिए, या वो डेथ की जो वजह थी वो कुछ ऐसा ऐसा लगता है कि उस इंसान की प्रेयर्स आपके साथ हैं, उस इंसान की उस इंसान की वजह से आपको खुशी मिलेगी, ठीक है, या आपको लगेगा कि ये उसी इंसान की दुआएं हैं या प्रेयर्स हैं आपके साथ हैं लेट से, तो आपको काफ़ी सारी यहाँ पे खुशियाँ मिलने वाली हैं। ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है with the happiness, you will be happy again. जो आपका एंड टाइम है, जो बुरा टाइम है, जो ब्लैक टाइम है, डार्क टाइम है, वो ख़त्म होने वाला है। यहाँ पे हैप्पीनेस है। और कुछ लोगों के लिए आपकी साढ़ सती ख़त्म होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे वर्ल्ड है, it's ruled by Capricorn, so आप सैटर्न है ये, तो आपकी जो साढ़ सती है वो ख़त्म होने वाली है। फाइनली आपका जो वर्स्ट टाइम है वो ख़त्म हो जाएगा। आपने बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस की, आपने बहुत सारे लेसन लर्न किए, अब फाइनली अब आपका हैप्पी टाइम आएगा। आप में से कुछ लोगों के लिए ये आपकी अपनी रिबर्थ भी हो सकती है। आप पहले बहुत ज़्यादा टॉक्सिक थे, अनहेल्दी थे, आप काफ़ी ज़्यादा मेंटल इश्यूज़ थे आपको, आप खुश नहीं रहते थे, या आपको काफ़ी स्ट्रगल थी लाइफ में, फाइनेंसिस में, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जिसकी वजह से आप काफ़ी अपनी लाइफ में खुश नहीं थे। लेकिन फाइनली अब शायद आपके अंदर ये ऑलरेडी फीलिंग आ रही है कि अब आपको खुश होना चाहिए, ठीक है, विद द हैप्पीनेस. आपके पास खुद चॉइस होती है कि आपने हमेशा इस तरह से रहना है या इस तरह से रहना है, ये हमारे अपने पास होती है। तो हो सकता है आपका माइंड सेट चेंज हो रहा है, हो सकता है आपकी लाइफ चेंज हो रही है, आप खुद चेंज हो रहे हैं, क्योंकि हमें खुद को चेंज करना पड़ता है तभी जाके चेंज आता है, ठीक है ना। या ये चाहे ये चेंज आपके लिए फ़िज़िकल भी हो सकता है कि आपकी फ़िज़िकल लाइफ में या वर्ल्ड आपकी पूरी चेंज होने वाली है, आपकी पूरी दुनिया तब्दील हो जाएगी, ठीक है, ये चीज़ भी हो सकती है। अगर आप सिंगल हैं तो you will not be single, क्योंकि मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है आपके लिए लव ऑफ़र आ रही है, कोई आपको लव का ऑफ़र करना चाहता है, आपको प्रपोज करना चाहता है, आप में इंटरेस्टेड है, ठीक है, आपके साथ सीरियस है। अगर आप सिंगल हैं, लेट से आपकी लाइफ में कोई नहीं है, लवर नहीं है आपकी लाइफ में, तो हो सकता है कि कोई आए आपके इंसान में, क्योंकि यहाँ पे फ्लावर्स भी हैं और यहाँ पे लेडी भी है, ठीक है। कोई आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, कोई आपको लाइक करता है, आपको पसंद करता है, ये ऑफ़र आ सकती है आपके पास, ठीक है। अगर आप कुछ लोगों के लिए ये आप खुद फेमस होना होना चाहते हैं या आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है कि कोई आपको फेमस बना सकता है, लेट से आप मॉडल बन सकते हैं, अच्छे एक्टर, अच्छे सिंगर, क्योंकि यहाँ पे है, या आपके आपको ख़ुद अपने लिए कुछ करना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। कोई इंटरव्यू, कोई टेस्ट आप देने जाएंगे, वहाँ पे आप सिलेक्टेड हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको प्रिविलेज है, और ये प्रिविलेज हो सकता है आपकी ब्यूटी का प्रिविलेज है आपको, या आपके पास नॉलेज ज़्यादा है, या आपका आपकी आवाज़ अच्छी है, कुछ ऐसा है जो आपके पास अल्लाह ताला ने या गॉड ने, ठीक है, या भगवान ने आपको, या जो जिसको भी आप मानते हैं, जो भी आपका कल्चर है, रिलीजन है, आपको ऑलरेडी ये ऊपर से गिफ्ट मिला है, ठीक है, आपको ये गॉड ने ऑलरेडी गिफ्ट दिया है, तो उसको पहचानने की ज़रूरत है अब आपको।
लेकिन आपको महसूस भी होना, लड़की अगर लड़की हैं या लड़का, डजेंट मैटर, आप जो भी हैं, आपके अंदर ये टैलेंट है, ठीक है, और आपको ये टैलेंट अपने अंदर देखना होगा। पहले अपने अंदर देखेंगे, एक्सेप्ट करेंगे तो ही तो लोग देखेंगे। अगर आपको खुद पे यकीन नहीं है तो फिर ऑब्वियसली कोई भी आप पे यकीन नहीं करेगा। जब आपको खुद पे ही वो ट्रस्ट नहीं है तो वो कुछ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब आपको खुद पे ट्रस्ट है कि आप क्या बोल रहे हैं, आप क्या करना चाहते हैं, आप कितने खूबसूरत हैं, ठीक है ना, पूरी दुनिया भी अगर आपको बोल रही है ना कि आप हैंडसम नहीं हैं, खूबसूरत नहीं हैं, आपको बिलीव है, एफ इट, ठीक है, दुनिया की परवाह करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दुनिया का काम ही है बोलना, बकवास करना, और ना ही वो किसी को खुश देख सकते हैं और ना ही वो किसी को आगे बढ़ता हुआ देख सकते हैं, ठीक है। तो हमारी लाइफ में ये हो ही नहीं सकता कि सारे पॉजिटिव लोग हों, हेटर्स भी होते हैं, और इतने बड़े बड़े सक्सेसफुल लोग जो इतने बड़े बड़े पोजीशन पे होते हैं उनके ही हेटर्स होते हैं, उनको भी, उनके भी हेटर्स होते हैं, उनको भी सारे चाहने वाले नहीं होते। तो ये तो रियलिटी है, आपको डेफिनेटली एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको अपने अंदर ख़ुद ही देखनी पड़ेंगी, ख़ुद ही खूबसूरती को देखना पड़ेगा, आपको अपनी आँख से ख़ुद ही खूबसूरत देखना पड़ेगा, आपको पहचानना पड़ेगा कि आपके अंदर क्या टैलेंट है, आप क्या कर सकते हो। आम, चाहे दुनिया आपको कुछ भी बोल रही हो कि नहीं you can't do it या आपको नहीं करना चाहिए, दुनिया की मत सुने भाई, दुनिया की सुनेंगे तो फिर वहीं के वहीं रह जाएंगे, आगे बढ़, बढ़ ही नहीं पाएंगे। तो आपका पूरा हक है, आपका पूरा राइट है कि आप खुश हों, आपका पूरा राइट है कि आप, आपकी लाइफ में चेंज आए, आप अपनी लाइफ को चेंज करो, आप अपने माइंड सेट को चेंज करो, आप अपने आप को एक्सेप्ट करो, आप अपनी रियलिटी को एक्सेप्ट करो, आपके अंदर अगर कोई टैलेंट है उसको शो करने की कोशिश करो। अगर आपका कोई पैशन है जो, जो आपको लगता है कि आपको करना चाहिए, तो आप ये ना सोचें कि मैंने पॉपुलर होना है, मैंने सक्सेसफुल होना है। अपने लिए करें, अपनी खुशी के लिए करें, और हो सकता है उसी में आपको फिर सक्सेस मिल जाए, ये चीज़ भी पॉसिबल है, ठीक है। यहाँ पे अबंडेंस है, आप में से काफ़ी सारे लोगों को अनएक्सपेक्टेड इनकम और अबंडेंस मिलने वाली है, पैसा आने वाला है आपकी लाइफ में, वेल्थ आने वाली है, इनहेरिटेंस जैसे मैंने कहा मनी मिल सकता है आपको, चेंज आने वाला है, आपकी कोई जॉब लग सकती है जो आपको इंडिपेंडेंट बना सकती है, फ्री बना सकती है, आप काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करोगे, हैप्पी फील करोगे, इंडिपेंडेंट फील करोगे, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए आपकी लाइफ में ऐसा इंसान आ सकता है जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है लव ऑफर आएगी ऐसे इंसान की तरफ से जो काफ़ी अबंडेंट हो सकता है, सक्सेसफुल हो सकता है, ये इंसान काफ़ी आपकी लाइफ को चेंज कर सकता है, ये इंसान हो सकता है डिफरेंट कल्चर से आ रहा है, रिलीजन से आ रहा है, या ये हो सकता है इंसान इंटरनेट पे पॉपुलर है, फेमस है, ठीक है, ये इंसान काफ़ी अट्रैक्टिव है, या ये इंसान काफ़ी हैंडसम है, या हो सकता है ये इंसान स्पोर्ट्स में है, या ये इंसान काफ़ी रिच है, वेल्थी है, वेल्थी फैमिली से है, ठीक है। और ये इस इंसान के साथ आपका रिश्ता हो सकता है या बात पक्की हो सकती है, या ये इंसान आपको ऑलरेडी लाइक करता है। क्यों लाइक करता है? ऑब्वियसली आपको प्रिविलेज है, कुछ ना कुछ तो आप में ऐसा ज़रूर होगा ना कि ये इंसान आपको लाइक करेगा या आपको पसंद करेगा, ठीक है। खूबसूरती की वजह से नहीं, वैसे ही आपका माइंड हो सकता है, या जिस तरह आप ट्रीट करते हो अपने आप को, या जिस तरह आप अपने आप को फील करवाते हो, ये इंसान वो चीज़ देखेगा। तो अगर आप अपने बारे में बुरा बोलते हैं, सेल्फ जिसे बोलते हैं सेल्फ अफर्मेशन या सेल्फ टॉक जिसे हम बोलते हैं, वो बहुत ज़रूरी है लाइफ में। अगर आप खुद से ही आप गलत बोलेंगे, आप अपने आप से गलत बोलेंगे और दूसरों को भी गलत बोलेंगे कि अगर आप किसी की सक्सेस से जेलस होंगे, अगर आप किसी की खूबसूरती से जेलस होंगे, अगर आप किसी के पैसे से जेलस होंगे, अगर आपको लगता है कि आप किसी की लाइफ में जो कुछ हो रहा है उससे जेलस होंगे, जो उसको ऊपर वाले ने दिया है भाई, ठीक है ना, आप नहीं खींच सकते ना, आपके पास कुछ कंट्रोल है, तो वो आपकी लाइफ को भी मेजरेबल बना देगा, ठीक है। तो आप इसका मतलब नेगेटिव कर्मा अट्रैक्ट कर रहे हो। अगर आप किसी से जलेंगे आपकी लाइफ में जलन होगी, आपकी लाइफ अनसेटिस्फाइड होगी, आप खुश नहीं होंगे, आपकी लाइफ में तकलीफ़ें आएंगी, टेंशनें आएंगी, परेशानियाँ आएंगी। तो आप अपनी लाइफ में फोकस करें, अपने काम से काम रखें और ये देखें कि आपकी लाइफ में क्या चीज़ आप कर सकते हो, आपके पास क्या टैलेंट है। उसको हो सकता है जो भी चीज़ उस किसी इंसान को मिल रही है, ठीक है, उसको उसकी किसी टैलेंट की वजह से मिली होगी, या उसको किसी ब्लेसिंग है, किसी की दुआ है, या किसी को वैसे ही गॉड गिफ्ट है, या प्रिविलेज है उस इंसान के पास, कुछ ना कुछ रिसोर्स है, ठीक है। अगर हम खुद से किसी से जेलस होंगे तो उसका हमें फ़ायदा कुछ नहीं है, हम अपने आप को ही एक किस्म का मार रहे हैं अंदर से और हम, हम अपने अपनी लाइफ में नेगेटिविटी ला रहे हैं। हमें पॉजिटिव रहना चाहिए, अपनी लाइफ पे फोकस करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि हमारे पास क्या टैलेंट है, हम, हम क्या कर सकते हैं, मैं अपनी लाइफ को चेंज कैसे कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, मेरी लाइफ में क्या चेंज आ सकता है, मैं क्या ऐसा अचीव कर सकता हूँ कि मैं अपनी लाइफ में सेटिस्फाइड हो जाऊँ, ठीक है ना। तो अपनी लाइफ को दूसरों के साथ कंपेयर मत करें। और हो सकता है आपकी लाइफ बिल्कुल ठीक है या आपकी लाइफ है बिल्कुल सेटिस्फाइड है, आप इंडिपेंडेंट भी हैं, अबंडेंट भी हैं, आप इस तरह जेलस नहीं होते, तो लोग हो सकते हैं आपसे जेलस हों और वो भी नॉर्मल चीज़ है, क्योंकि जब आपके पास चीज़ है किसी और के पास नहीं है तो ऑब्वियसली उनको ऑटोमेटिकली ये चीज़ फील होगी। लेकिन हर तरह का इस तरह इंसान नहीं होता, बहुत कम होते हैं ऐसे इंसान जो अपने काम से काम रखते हैं और दूसरों की लाइफ से जो है वो बिल्कुल लेट्स से कि जेलस नहीं होते, उनको कोई फ़र्क नहीं, फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनको लगता है कि ये आपका अपना रिवार्ड है, आपकी अपनी हार्डवर्क है, आपका टैलेंट है जिसकी वजह से है। लेकिन कुछ लोग होते हैं किस्मत के मारे या अनफॉर्चुनेटली जिसने ट्रोलर या हेटर बोलते हैं, उनको खाम खा या ऐसे जेलसी या हेटर्स होते हैं वो, ठीक है, उनसे वो चीज़ एक्सेप्ट नहीं होती क्योंकि उनकी अपनी लाइफ ऐसी नहीं होती है। तो मुझे लगता है कि अब आपको वो चीज़ें आपके अपने कर्मा की वजह से, मैं सैटर्न की बात कर रही हूँ, तो ये ये होता है कर्मा, ये होता है जो आपकी लाइफ में आपको आपको मिलता है, जो आप करते हैं, जो सोचते हैं, जो देखते हैं, जो बोलते हैं। अच्छा बोलें, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, अच्छा बोलें लोगों के साथ, अच्छे अच्छे तरीके से रहें, अपना अच्छा कर्मा करें, अपने डीड्स अच्छे करें, धर्म धर्म और कर्म जिसे बोलते हैं, अपना कर्मा अच्छा करें ताकि आपको भी अबंडेंस मिले, ताकि आप भी अपनी लाइफ में सेटिस्फाइड हो, आपकी हेल्थ भी इंप्रूव हो, आपकी लाइफ भी चेंज हो, कुछ कुछ गिफ्ट आपको भी मिलें, कुछ आपकी दुआएं भी पूरी हों, ठीक है ना। तो ये यहाँ वर्ल्ड है और यहाँ पे वुमेन होल्डिंग अ कॉइन, तो हो सकता है कोई आपकी हेल्प भी कर सकता है फाइनेंशियली, किसी के साथ आपकी कोलैबोरेशन भी हो सकती है। लेट्स से कोई भी आपका प्रोजेक्ट है, कोई इंसान आपको ऑफर कर सकता है बिजनेस डील, या आप खुद बिजनेस वुमेन या मैन हैं तो आपके पास इस तरह की कोई ऑफ़र आ सकती है जो आपको एक्सेप्ट करनी चाहिए, जो आपको आगे बढ़ा सकती है, आपको आगे एक प्लेटफॉर्म दे सकती है सक्सेस के लिए। ये इंटरनेट पे भी आ सकती है या आपको कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिलेगा जिस पे आपको सक्सेस मिल जाएगी, जहाँ पे बहुत सारे लोग आपको देख सकते हैं या बहुत सारे लोग आपकी बात को सुन सकते हैं क्योंकि यहाँ पे वॉइस है। आप सेलिब्रेट कर सकते हैं कुछ, किसी तरह का कोई इवेंट या पार्टी भी आ रही है जो आपको अटेंड करनी पड़ेगी इस मंथ में, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है, वहाँ पे भी आप लोगों से मिलजुल सकते हैं, वो आपके लिए बहुत फ़ायदा रहेगा। अनएक्सपेक्टेड इनकम आने वाली है आपकी लाइफ में, आइदर ये आपके हस्बैंड या वाइफ की तरफ से होगी या कोई आपकी लाइफ में एंटर हो रहा है वो, या कोई ऑफ़र आ सकती है जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगी। लेकिन बिलीव करेंगे तो ही होगा, बिलीव नहीं करेंगे तो इस तरह की रीडिंग्स आप हर जगह पे देखेंगे। तो आपकी लाइफ में आपको बिलीव होना चाहिए, अपने माइंड सेट को चेंज करें। मैं जैसा हमेशा अपने चैनल पे बात करती हूँ, माइंड को चेंज करें, अपने आप को पॉजिटिव रखें, पॉजिटिव सोचें और पॉजिटिव एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए, एक होप होनी चाहिए। हमें नहीं पता कल क्या होगा, लेकिन हमें एक पॉजिटिव होप होनी चाहिए और वो चीज़ आपको बहुत आगे तक लेके जाएगी, ट्रस्ट मी। यहाँ पे इट्स नॉट ओवर, हो सकता है कोई इंसान है जो आपकी लाइफ में वापस आ रहा है, इट्स नॉट ओवर, ये इंसान आपको नहीं छोड़ सकता, नहीं जाने देना चाहता, नहीं छोड़ना चाहता, क्योंकि हो सकता है इस इंसान, ये इंसान आपकी तरफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है, ये इंसान आपके साथ अटैच भी हो सकता है इमोशनली, क्योंकि इस इंसान को लगता है कि आपके बगैर इस इंसान की कोई खुशी नहीं है, इसकी लाइफ में कुछ नहीं है। आप आते हैं तो इसकी, इस इंसान की लाइफ में खुशी होती है, या ये इंसान आपको लेट से देख के जीता या मरता है, इस तरह की बात हो सकती है कि ये इंसान आप पे काफ़ी एडिक्टिव है, आपके साथ ऑब्सेस्ड है, को डिपेंडेंट है। ये वो इंसान भी हो सकता है विद अ वर्ल्ड कार्ड जिसके साथ आपका साइकिल कंप्लीट हो गया, आपने छोड़ दिया, आपने बात करना छोड़ दिया, आप दोनों एक दूसरे के साथ नहीं हैं, लेकिन ये इंसान प्लान कर रहा है अब आपके पास वापस आने के लिए। आप में से कुछ लोगों को इस मंथ में आपको, जैसे मैंने कहा, कैरियर में कुछ सक्सेस मिलेगी और डेफिनेटली आपको एक्सेप्ट करनी चाहिए। कोई आपकी हेल्प भी कर सकता है, जैसे आपकी, ठीक है, फाइनेंशियली, या आपको किसी ऐसे फाइनेंशियल इंसान के पास जाना चाहिए जो आपको गाइड कर सके, हेल्प कर सके, आपको सपोर्ट कर सके, ये भी हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे अबंडेंस है, तो आप डेफिनेटली हैप्पी होने वाले हैं। अबंडेंट आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ में बहुत चेंजेस आने वाली हैं। एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। आपकी लाइफ में रिश्ता भी आ सकता है जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगा, ठीक है। लेकिन अगर आप मैरिड हैं तो आपकी लाइफ में हो सकता है कि जो, जो चीज़ें पहले नहीं थी वो अब चेंज हो सकती हैं। आप हो सकता है यहाँ पे प्रेगनेंसी के भी चांसेस हैं कुछ लोगों के लिए, क्योंकि आपकी लाइफ में रिबर्थ हो सकती है। आप कोई बिज़नेस खुद का भी स्टार्ट कर सकते हैं जो बहुत आगे तक लेके जाएगा आपको, या आप कुछ इंटरनेट पे अपने आप को फेमस करवाने वाले हैं, या आप कुछ इंट्रोड्यूस करवाने वाले हैं इंटरनेट पे जो आपको, आपको आगे जाके बहुत फ़ायदा देगा, ठीक है। So hard work, hard work आपको आगे लेके जाएगा। आपकी एज 29, 30 प्लस, ये जिस इंसान के साथ आप डील कर रहे हैं 40 प्लस, 30 प्लस, 29, 27, 42 हो सकती है, ठीक है, या 40 प्लस, 30 प्लस या 20 प्लस भी हो सकती है। कुछ लोगों की इससे ज़्यादा भी हो सकती है, हर तरह के लोग देख रहे हैं, ठीक है। फिर बाद में वो जो बड़ी एज के लोग होते हैं वो बाद में कमेंट करना शुरू कर देते हैं, हमारे बारे में नहीं बोला। अरे भाई सबकी रीडिंग है ये, सबके लिए है। जब आपका नाम आ गया है तो इसका मतलब सबके लिए रीडिंग है, चाहे आप मेल हैं या फीमेल। लेट्स सी, लेट्स सी कि इस मंथ आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे, किसके साथ आप डील कर रहे हैं, कौन आपकी लाइफ में आ रहा है। लेट्स सी, चार्म से देखते हैं। वी हैव अ जी, पहले सबसे पहले लेटर्स देखेंगे, G T R T. So retrograde end हो चुका है सैटर्न का, तो मुझे लगता है अब आपकी लाइफ में फाइनली चीज़ें जो है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाएंगी। एक्स आ सकता है आपकी लाइफ में, या आप किसी से एंड करेंगे रिलेशनशिप को, ये भी हो सकता है, ठीक है।
कोई पास से भी आ सकता है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है किसी के साथ। यिन एंड यांग, लाइफ को बैलेंस रखें। आपकी हेल्थ में भी इंप्रूवमेंट मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। रिश्तों में या जो भी पहले मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो क्लियर हो सकती हैं। आपकी लाइफ में सोलमेट भी आ रहा है अगर आप सिंगल हैं, या आपको कोई मैसेज कर सकता है, ईमेल आ सकता है, लव की ऑफ़र भी हो सकती है, या ये कैरियर की भी जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगी। इट ये कोई अपॉइंटमेंट लेटर भी हो सकता है या प्रमोशन लेटर भी। जस्ट पीची, आप में से काफ़ी सारे लोग इस मंथ काफ़ी सेक्सी, काफ़ी इंडिपेंडेंट, काफ़ी कॉन्फिडेंट फील करेंगे। ये कोई आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है physically, sexually. Look at this, Scorpio हो सकते हैं आप, या ये इंसान स्कॉर्पियो हो सकता है। आपकी लाइफ चेंज होने वाली है स्कॉर्पियो सीजन में या आगे। वी हैव द रोज़, या मुझे लगता है कि कोई आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, कोई आपको बहुत पसंद करता है और वो इंसान आप सीक्रेट एडमायरर भी हो सकता है जो आपको बताएगा। टाइगर यहाँ पे नज़र आ रहा है, गर्लफ्रेंड आप बनोगे इस इंसान की, या ये इंसान आपसे डेट करना चाहता है। लेट्स सी, यहाँ पे हार्ट है और यहाँ पे, या मुझे लगता है कि ये इंसान आपके साथ अटैच है, ये इंसान आपको नहीं छोड़ सकता, या आप किसी के साथ अटैच हैं जिसमें आपको डेफिनेटली इसका सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। एडिक्शंस भी हो सकती हैं इस इंसान को, ये भी प्रॉब्लम है। वी हैव अ हाई, या मुझे लगता है ये इंसान आपसे कॉन्टैक्ट करेगा। Message is coming, call is coming. यहाँ पे लायन है तो लियो हो सकता है ये इंसान, या आप सन मून कहीं पे भी राइजिंग इस इंसान का लियो हो सकता है, लियो या स्कॉर्पियो, दोनों फिक्स साइन है। या हो सकता है ये इंसान आपको लाइक करता है, आपको पसंद करता है, आपसे लव करता है। किसी का कन्फेशन भी आपकी तरफ आ सकता है। ये इंसान लंदन में हो सकता है, या आप लंदन जाएंगे, लंदन की कोई हो सकती है बस है या कुछ ऐसे है, या कहीं आप बाहर जाना चाहते हैं, ये इंसान बाहर से है, ये भी हो सकता है, या बाहर से कोई अपॉर्चुनिटी भी आपको मिल सकती है। कोई हो सकता है लीडर है, पावरफुल इंसान है, वो भी आपकी हेल्प कर सकता है, ठीक है। So that's your reading. Like share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Bye guys.